सभी किसान भाइयों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं farmer the journalist Chandra Shekhar कृषि जागरण से हमारा चैनल फार्मर द जर्नलिस्ट। तो किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे एक ऐसी ही जानकारी है जो हमारे किसान भाइयों के लिए बहुत लाभदायक होती है। जो किसान भाई हमारे तालाब में मछली पालन कर रहे हैं, उनके चारों तरफ आप सब्जी कैसे उगाएं। तो किसान भाइयों, आज हम आए हुए हैं आचार्य नरेंद्र देव एवं कृषि प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कुमारगंज फैजाबाद या अयोध्या। तो किसान भाइयों, हम बात करेंगे, ये तालाब खुदा हुआ है जो आप देख सकते हैं। इस तालाब में मछली पालन होता है और आप मछली पालन के बाद जो तालाब है इसके चारों तरफ आप देख सकते हैं इस प्रकार की जो कद्दू लगाया गया है, यहाँ पर ककड़ी लगाई गई है, तरोई लगाई गई है, खरबूज लगाया गया है, तरबूज लगाया गया है। तो किसान भाइयों, हम बात करेंगे कि जो तालाब की हमारी ज़मीन खाली पड़ी रहती है उस पर हम किस प्रकार सब्जी उगाएं जिससे हमें डबल आमदनी का फ़ायदा हो और हमें प्रॉफिट मिले और जो बाद में बचे उससे हमें तालाबों में इस प्रकार की जो सब्जी कभी-कभी सड़ जाती है उसको हम डालते हैं, मछली के भोजन के रूप में उगा सकते हैं। तो किसान भाइयों, जैसा कि आप देख रहे हैं ये तालाब है, तालाब के चारों तरफ ही बनाया गया है। तो किसान भाइयों, हमें फ़ायदा ये होता है, हम इसमें चारों तरफ सब्जी लगा देंगे तो हमें सब्जी का पैसा अलग से डबल आमदनी के रूप में मिल जाएगा। तो जो किसान भाई मछली पालन करते हैं, तालाब है उनके पास, तो तालाब के चारों तरफ अगर खाली भूमि पड़ी है तो उपयोग उसका कैसे लें। तो किसान भाइयों, आप देख रहे हैं ये इस प्रकार ये यूनिवर्सिटी द्वारा लगाया हुआ रिसर्च है, ये कितना बढ़िया लगाया है कि चारों तरफ अच्छे से आपको सब्जी मिल रही है, तो सब्जी का आपका अलग से पैसा आमदनी हो रहा है और तालाब से अलग हो रहा है। तो जो किसान भाई हमारे अगर तालाब के चारों तरफ इस प्रकार की सब्जी की खेती करना चाहते हैं तो बिल्कुल कीजिएगा, क्योंकि ये अच्छा है, आपको डबल फ़ायदा मिलेगा। तो अब बात करें किसान भाइयों, क्या मछली प्रोडक्शन पर कोई इसका असर पड़ता है? तो किसान भाइयों, मछ-, मछली पालन पर किसी प्रकार का कोई असर नहीं होता है और ना ही आपकी जो सब्जी सब्जी होती है उस पर असर होता है। तो जो किसान भाई हमारे इस प्रकार से अगर तालाब है तो आप चारों तरफ सब्जी उगा लें, खाली भूमि ना पड़े रहने दें, अन्यथा आपको उसे खाली भूमि में कोई लाभ भी नहीं मिलता। तो आप उसमें कुछ ना कुछ लाभ लें, जैसे हम चारों तरफ धनिया लगा सकते हैं, पालक लगा सकते हैं, या आप सब्जी भी और सारी सब्जी उनको लगा सकते हैं। तो उन किसान भाइयों से हम अनुरोध करते हैं जो किसान भाई मछली पालन कर रहे हैं या मछली पालन स्टार्ट करते हैं, खेत के चारों तरफ है ये सब्जियां लगाएं जिससे आपको डबल प्रॉफिट हो। तो किसान भाइयों, जैसा कि विश्वविद्यालय कुमारगंज के साइंटिस्टों द्वारा तैयार किया ये मॉडल है, बहुत अच्छा मॉडल है। हमारे किसान भाई वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं कि चारों तरफ किस प्रकार की सब्जी की फसल लगी है। तो किसान भाइयों, जैसा कि ये आप तालाब है, बहुत इसमें मछली पालन पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता। किसान भाइयों, मैं farmer the journalist Chandra Shekhar, बने रहिएगा हमारे ftj यूट्यूब चैनल के साथ।